Hello and Welcome to NICS Computer Education दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागे थे आज की इस वीडियो में हम अपने horizontal डाटा को vertical way में किस तरीके से convert कर सकते हैं उसके बारे में जानेगे तो सबसे पहले आपने data का selection कर लेना है उसके बाद आप home menu के अंदर copy पर चले जाएंगे और इस data को copy कर लेंगे आप इसे जहाँ paste करना चाहते हैं वहाँ पर आपने click कर लेना है उसके अदर home के अंदर ही आप paste के इस point क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपने paste special पर click कर देना है तो आप देखेंगे paste special के आपके पास बहुत सारे options आ रहे हैं आपने यहाँ पर transpose पर click करके ok कर देना है वह इस तरह के से आप अपने horizontal data को vertically way में असानी से कर सकते हैं अब इसी procedure को हम keyboard के shortcut keys द्वार अभी करके देख लेते हैं तो सबसे पहले आपने data को clear कर लेना है आपने data को इस तरह की से selection करना है और keyboard की मदद से control C press करना है ताकि आपके data copy हो जाए और जहाँ पर भी आपको इसे paste करना है वहाँ पर आपने click करना है और keyboard से control Alt और V को press करना है तो आप देखेंगे कि आपके पास paste special की option on हो गए है और यहाँ पर आपने transpose पर click करके click कर देना है तो आप देखेंगे कि keyboard की मदद से भी हमने इसे बड़ी आसानी से convert कर लिया है तो आज कर वीडियो हम यही स्वाप्ट करते हैं और अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमें like and subscribe करें और notification bell को जरूर on कर लें ताकि हमारी आने वाले वीडियो आप लोगों तक असानी से बहाँ सकें तो मिलते हैं next video